नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। भारत सरकार ने धर्म के आधार पर आधारित जनगणना को अभी हाल ही में प्रकाशित किया है और इस पर चर्चा करने के लिए दिल्ली साइंस फोरम से हमारे बीच डॉक्टर अमित सेनगुप्ता मौजूद हैं। हेलो अमित, ये जो जनगणना के जो डेटा है वो बहुत देर से भारत सरकार के पास पड़े हुए थे, तो इसके लिए तो ये जो इस डेटा है इसके मुख्य जो तथ्य हैं वो क्या हैं और आखिर इतनी लेट क्यों इसको भारत सरकार ने प्रकाशित किया?
पहले तो इस पर बात करते हैं कि लेट क्यों प्रकाशित किया, और इसके पीछे इस सरकार की मंशा जो है वो साफ़ है। ये सेंसस जो है 2011 में समाप्त हो गया था, आंकड़े मेरे ख्याल से 2013 तक सरकार के पास थी। किन्हीं कारणों की वजह से ये आंकड़े जो है सामने नहीं लाया गया था। अभी जब ये आंकड़ों को सबके सामने लाया गया, वो सीधा सीधा सरकार की जो राजनीतिक जो ज़रूरतें हैं उसको पूरा करने के लिए, खासकर बिहार के जो इलेक्शन अनाउंस किए गए हैं उससे जो, जो जोड़ने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि इन आंकड़ों को सिर्फ घोषित किया गया यह नहीं, लेकिन इसके साथ तमाम आ, कई सारे जो सांप्रदायिक हिंदू सांप्रदायिक संगठन हैं, संस्थाएँ हैं, तमाम संस्थाओं ने प्रचार शुरू कर दिया है कि देखिए हम पहले से ही कह रहे थे और ये आंकड़े ये बता रहे हैं कि मुसलमान जो हैं उनकी संख्या बढ़ती जा रही है, हिंदुओं की संख्या कम होती जा रही है। ये मैसेज जो है बार बार दिया जा रहा है। हालांकि अगर आप आंकड़ों को देखें सही मायने में, उनको उनको समझने की कोशिश करें तो आंकड़े कुछ और कहती है। आंकड़े ये कहती है कि जो मुसलमानों की जनसंख्या में जो बढ़ोतरी हो रही थी उसमें अब कमी आई है, जो ग्रोथ रेट ऑफ ग्रोथ है वो कम हुआ है। दूसरे जो समुदाय हैं उनकी तुलना में मुसलमानों की जो ग्रोथ रेट है वो ज़्यादा तेज़ी से नीचे आ रही है। दूसरा ये भी इन आंकड़ों से हम देख पाते हैं कि पूरे सिर्फ मुसलमानों की जनसंख्या की बात नहीं है, जो पूरी जनसंख्या जो अभी भी हिंदुस्तान में बढ़ रहा है उसकी बढ़ने की गति में अभी कमी आई है और इससे ये हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगले बीस तीस साल में एक स्थिति हम ऐसे पहुंचेंगे जब लगभग हम लोगों का हिंदुस्तान का जनसंख्या जो है वो स्टेबलाइज कर जाएगा एक लेवल पे, जो हम चाहते हैं कि क्योंकि संसाधन जो है वो अगर कम हो तो उन उन संसाधनों के हिसाब से अगर जनसंख्या बहुत तेज़ी से बढ़ना शुरू हो तो उसमें एक असंतुलन की स्थिति आती है। लेकिन इसके साथ साथ ये भी समझना ज़रूरी है कि जनसंख्या बढ़ता क्यों है और इसके पीछे जो कारण है उसके बारे में हम क्या कर सकते हैं। हिंदुस्तान में ये एक रिवाज रहा है, सिर्फ सांप्रदायिकरण ही नहीं जनसंख्या की डिबेट को, लेकिन महिलाओं के खिलाफ भी इस डिबेट को ले जाया गया है। और एक रिवाज रहा है कि हम गरीब महिलाओं पे दोषारोप करके हम कोशिश करें कि जनसंख्या को पॉपुलेशन कंट्रोल करने की हम बात करते हैं कि ज़बरदस्ती नसबंदी कराओ, महिला नसबंदी, अब इस उस, उसके चलते हम बहुत सारे केसेस आ रहे हैं। अभी ये घटना छत्तीसगढ़ में घटना घटी, बहुत सारे महिलाओं की मौत हुई।
छत्तीसगढ़ में ही एक साल पहले।
तो ये एक लोगों के दिमाग में ये एक सोच बैठा हुआ है कि ज़बरदस्ती जनसंख्या को हम कम कर सकते हैं। लोग ये नहीं समझते कि जनसंख्या जो है वो विकास के दर से सीधा सीधा जुड़ता है। आप अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी देखेंगे तो हमें बहुत सारे आ, मिसाल मिलते हैं जिससे ये समझ में आ, आ, हमें आना चाहिए कि विकास के दर जब एक लेवल तक पहुंचता है तभी जनसंख्या घटना शुरू हो जाता है। और यही जुड़ता है मुसलमानों में जनसंख्या जो है तुलना में दूसरों के दूसरे समुदायों की तुलना में हिंदुस्तान में थोड़ी सी ज़्यादा मात्रा में बढ़ने की वजह जो है इसके पीछे।
अमित, यही मेरा अगला सवाल होने वाला था कि ये जो सामाजिक और आर्थिक ढांचों के आधार पे जनगणना में एक हमेशा से एक एक समूह रहा है जिस पे भारत सरकार प्रकाश डालती रही है, तो क्या ये जैसे जो गरीबी रेखा का दर है, शिक्षा का दर है, इन सब मुद्दों पे भी क्या इस जनगणना के ये जो तथ्य आए हैं इसमें इनमें कोई चर्चा की गई है?
आमतौर आमतौर पे जो सेंसस डिपार्टमेंट जब आ, किसी भी आंकड़े को पब्लिश करती है तो उसके साथ साथ कुछ एक्सप्लेनेटरी नोट्स जाते हैं उसके साथ साथ समझाने के लिए कि ये रुझान किस वजह से है वगैरह वगैरह। इस बार ये जहाँ जहाँ तक ये धर्म के आधार पर जब ये आंकड़े सामने लाए गए तो कोई भी एक्सप्लेनेशन जो है वो नहीं दिया गया, क्योंकि मंशा सीधा था कि प्रोपेगेंडा करना था कि मुसलमान बढ़ रहे हैं, हिंदू सावधान रहो। तो इसलिए इसके पीछे जो और तथ्य हैं उनके बारे में कोई जिक्र ही नहीं किया गया। लेकिन तथ्य हैं और वो सारे तथ्य सरकारी तथ्य हैं, ऐसा नहीं कि कोई प्राइवेट संस्थाओं ने इकट्ठे किए। तथ्य क्या कहते हैं? तथ्य ये कहते हैं कि वर्क पार्टिसिपेशन रेट, यानी कि मुसलमानों की आ, काम मिलने की जो सुविधा है या स्थिति है या दर है, वो कहीं कम है, बाकी सभी सब समुदाय से कम है। मुसलमानों में ग्रेजुएट्स की संख्या जो है आ, कम है दूसरे से, या उच्च शिक्षा तक पहुंचते हैं ऐसे लोग जो हैं वो उनका दर कम है। जो गरीबी की मात्रा जो है वो मुसलमानों में अधिक है। ये सारे आंकड़े जो हैं ये उपलब्ध हैं और यही कारण है और इन का जिसके वजह से जनसंख्या बढ़ रहा है मुसलमानों का ज़्यादा तेज़ी से। और इन कारणों को अगर आप इस पे कार्रवाई नहीं करोगे तो चिल्लाने से कि मुसलमानों की जनसंख्या बढ़ रही है उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। लेकिन दिक्कत की बात यह है कि यही यही रुझान जो है ये हिंदुस्तान में भी, हिंदुस्तान के बाहर भी जनसंख्या में अलग-अलग समुदायों की दर को दिखाते हुए समुदाय को विभाजित करने की कोशिश की गई है एक तरफ, और दूसरी तरफ इन आंकड़ों को इस्तेमाल किया गया एक खास एक फांसीवादी एक रूप के हिसाब से। हिंदुस्तान में हम जानते हैं कि किस तरह से अंग्रेज़ों ने उन्नीसवीं सदी में, बीसवीं सदी के शुरू में इसको जनसंख्या के दर को, मुसलमान और हिंदी हिंदुओं के दर को सामने ला के
वो फूट डालो राज करो की
हाँ आपस में समुदायों के आपस में फूट डालने की कोशिश की। जो बंगाल का जो पार्टीशन किया गया उसके पीछे भी इस इन आंकड़ों का एक बहुत बड़ा हाथ रहा है। इसराइल में आज भी जो वहाँ की जो पैलेस्टाइन की पॉपुलेशन है उसको एक मिसाल बनाते हुए वो जूइश सेटलर्स जो है पैलेस्तीनी जगहों पे वो सेटल किए जा रहे हैं। अपार्थाइड वाली नस्लवादी जो पहले रजीम थी साउथ अफ्रीका में, वो यही दलील दिया करती थी कि क्योंकि जो कलर्ड और ब्लैक पॉपुलेशन है उनकी तादाद बढ़ती जा रही है, इसलिए हमें दिक्कत हो रही है उन पर राज करने की और उनकी तादाद कम करने की ज़रूरत है। तो ये इतिहास में अगर हम देखेंगे तो इस तरह के बहुत मिसाल मिलेंगे। खेद की बात है कि आज भी इक्कीसवीं सदी में हम हिंदुस्तान में इस पर चर्चा कर रहे हैं कि मुसलमान बढ़ रहा है या हिंदू बढ़ रहा है या हिंदू की संख्या क्या है, आखिर में सभी इंसान है। और मेरे ख्याल से आ, सवाल ये नहीं है कि कौन से आ, कौन से धर्म के लोग बढ़ रहे हैं या अधिक मात्रा में बढ़ रहे हैं। सवाल ये है कि कौन से लोग हैं जिनकी ज़रूरतें हम अभी पूरा नहीं कर पा रहे हैं, और सेंसस के डेटा से वो एक हमें एक जानकारी मिल सकती है, मिलती है, लेकिन उस जानकारी के के बारे में हम लोगों को कोई इंटरेस्ट नहीं है। हम लोगों को सिर्फ इंटरेस्ट है कि उस हम किस तरह से इस संख्या को एक फूट डालने की राजनीति में हम इसको इस, इस्तेमाल कर सकें।
इस्तेमाल कर सकते। अमित, ये सामाजिक और आर्थिक जो पहलू हैं अगर उनको अलग रखा जाए तो क्या कुछ और भी ऐसे तथ्य हैं जिन पे हमें नज़र डालने की ज़रूरत है?
सेंसस डेटा में तो बहुत सारी चीज़ें आती हैं जो काफ़ी दिलचस्प चीज़ें हैं अगर हम चाहें तो, जिससे अलग अलग ट्रेंड्स मिलते हैं। और जैसे अभी हम बात कर रहे थे कि जो मुस्लिम समुदाय है, उसमें कई सारे आंकड़े ये बताते हैं कि वो पिछड़े हैं अभी भी, जिसके ऐतिहासिक कारण रहे हैं। आ, लेकिन कुछ आंकड़े ऐसे भी हैं जो ये बताते हैं कि वो जो दूसरे समुदाय हैं उनसे बेहतर कर रही हैं। जैसे जो लिंग अनुपात है, सेक्स रेशियो जिसे कहते हैं, वो मुसलमान समुदाय में बेहतर है, 950 के अधिक है, जबकि ऑल इंडिया एवरेज 935 या 38 है। हिंदियों में और भी कम है। जो शिशु मृत्यु दर है वो भी मुसलमान समुदाय में कम है। जो एन एन एच एफ एस की डेटा है वो बताते हैं कि सतहत्तर हैं हिंदू समुदाय में और इक्यावन हैं मुसलमान समुदाय में। अब इसके बारे में हम बात नहीं करते। और मज़ेदार बात यह है कि ये दोनों कारण जो है वो एक हिसाब से कहा जाता है, कहा जा सकता है कि ये भी जो ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन है मुसलमानों में, इसमें इजाफा होने में इसका भी एक हाथ है, क्योंकि अगर कम औरतों की मृत्यु होगी, कम बच्चियाँ मरेगी, ज़्यादा औरतें सर्वाइव करेंगी, कम बच्चे मरेंगे, सर्वाइव ज़्यादा करेंगे, तो ज़ाहिर है कि पॉपुलेशन बढ़ेगा, अधिक मात्रा में तुलनात्मक अगर हम देखेंगे तो बढ़ेगा। लेकिन इसके बारे में कोई ज़िक्र नहीं किया जाता।
जिक्र नहीं। अमित, ये मेरा आखिरी सवाल होगा, आप शुरू से भी कह रहे हैं, जैसे जो ये आर्थिक और सामाजिक रूप से किस तरीके से इन समुदायों को बढ़ाया जाए, इस पे कई सारी कमेटियों की रिपोर्ट आई है, एक राजेंद्र सच्चर कमेटी की रिपोर्ट सबसे बड़ी है। अब जब मौजूदा सरकार को देखा जाए वो किस तरीके से इस आंकड़ों का इस्तेमाल कर रही है और उनका पूरा स्टैंड क्या है अल्पसंख्यकों को लेके, तो ये आगे का रास्ता आपको क्या नज़र आ रहा है मौजूदा सरकार में कि क्या ये जो रिकमेंडेशंस हैं ये लागू होंगी और ये भाजपा सरकार का इस पे क्या रुख होगा?
गंभीरता से इन आंकड़ों को लेना था तो पहले ही इसके बारे में एक अलग किस्म का चर्चा हो सकता था और होना चाहिए था। ज़ाहिर है कि अगर उस तरह की चर्चा नहीं किया गया कि अगर कि, किसी समुदाय में जनसंख्या अधिक मात्रा में बढ़ रहा है तो उसके कारण क्या है, और जैसे हम पहले बात कर रहे थे उसके आम कारण होते हैं कि पिछड़ापन सामाजिक और आर्थिक, तो उस पे नज़र डालने की ज़रूरत है, उस पे कार्यक्रम करने की ज़रूरत है। वो ना करते हुए ये एक प्रोपेगेंडा के तरह से, तरह से ले जाना और जिसे अंग्रेज़ी में कहते हैं विक्टिम ब्लेमिंग, कि वही समुदाय जो सबसे पिछड़े हैं उन्हीं को आप दोषी ठहराइए उनकी अवस्था के लिए, ये कोशिश की जा रही है। अब बहुत लंबे अरसे तक मेरे ख्याल से ये चल नहीं सकता, क्योंकि ये सवाल किसी विशेष समुदाय का नहीं है, ये सवाल एक खास किस्म की मानसिकता की है जो गरीबों को, पिछड़े वर्गों को, ऐसे लोग जो रो, रोज़मर्रा की संघर्ष में अब लगभग थक चुके हैं, उनको अलग थलग करने की एक रुझान जो है हम, हम हमें मिल रही है इस सरकार से। मुझे नहीं लगता कि ये बहुत दिन तक चल सकता है, क्योंकि सिर्फ मुसलमान नहीं, बहुत सारे ऐसे समुदाय हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो परेशान हैं इस तरह की इस तरह की मानसिकता से, और स्वाभाविक है कि वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरह से इसका जवाब देंगे।
शुक्रिया अमित इस पे बात करने के लिए, और जैसे ही अगर सरकार इन आंकड़ों को और प्रकाशित करती है तो हम आपके पास दोबारा आएंगे। शुक्रिया। न्यूज़क्लिक देखने के लिए धन्यवाद।